आज हम पढ़ेंगे क्लास ट्वेल्थ की इकोनॉमिक्स के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन paper related. आइए स्टार्ट करते हैं।
फ़र्स्ट क्वेश्चन, नकद आरक्षित अनुपात में वृद्धि से मुद्रा गुणांक का मान डैश रहता है कि जब नकद आरक्षित अनुपात में वृद्धि होती है तो मुद्रा गुणांक का मान जो है वो बढ़ता है, घटता है या अप्रभावित रहता है। तो जो मुद्रा गुणांक का मान है वो घटता जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, मध्यवर्ती वस्तु की परिभाषा दीजिए। कि अब हमें मध्यवर्ती वस्तु जो है ना उसकी परिभाषा देनी है। मध्यवर्ती वस्तु से हमारा आशय उन गैर टिकाऊ वस्तुओं से है जिनकी मांग उत्पादकों द्वारा उत्पादन करने तथा पुनः बिक्री के लिए की जाती है। कि क्या करते हैं कि जैसे कोई ब्रेड, किसी दुकानदार ने ब्रेड खरीदी, अब उस ब्रेड के उनने ब्रेड पकौड़े बना लिए, तो उस ब्रेड उनने ब्रेड खरीदी थी, फिर ब्रेड पकौड़े बना के उनने बेच दिए। तो पूर्ण बिक्री के लिए उपयोग किया ना, एक वस्तु को खरीदा और उसका उपयोग अपने खाने के लिए, उपभोग के लिए ना करके उनने पूर्ण बिक्री के लिए उसका पुनः निर्माण किया, उन उनने ब्रेड से ब्रेड पकौड़ा बना के बेचा। तो इसे ही हम क्या कहते हैं, मध्यवर्ती वस्तु। जो ब्रेड हो गई वो मध्यवर्ती वस्तु हो गई और जो ब्रेड पकौड़ा हो गया वो अंतिम वस्तु हो गई। नेक्स्ट क्वेश्चन, औसत उपभोग कभी भी डैश नहीं होती। जो औसत उपभोग प्रवृत्ति है वो कभी भी डैश नहीं होती, धनात्मक, शून्य, एक से अधिक या एक से कम, तो शून्य नहीं होती। जो औसत उपभोग प्रवृत्ति होती है वो कभी भी शून्य नहीं होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन, एक अर्थव्यवस्था में साख निर्माण को नियंत्रित करने वाले किन्हीं दो परिणामात्मक उपयोग के नाम बताइए। कि बैंक दर के द्वारा हम साख निर्माण को नियंत्रित कर सकते हैं, खुले बाजार की प्रक्रिया के द्वारा हम साख निर्माण को नियंत्रित कर सकते हैं, रेपो दर या रेपो रेट के द्वारा हम साख निर्माण को नियंत्रित कर सकते हैं, या रिजर्व रेपो दर के द्वारा कर सकते हैं। रिजर्व रेपो दर के द्वारा भी हम इसे कर सकते हैं। आई होप आपको समझ आ रहा होगा। अगर आपको समझ आया तो सबसे पहले हमारे चैनल को लाइक करें और सब्सक्राइब करें। उसके बाद आई नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। मांग जमा क्या है? मांग जमा से आशय उन जमाओं से है जो जमाकर्ता की मांग पर देय होती है। कि मांग जमा वो है कि किसी व्यक्ति ने बैंक में जाकर अपनी जमा पैसों को जमा किया और जब उनने उसे मांगा तो बैंक ने उस जितने रुपए उसने मांगे थे उसके उसके बदले उसने उतने पैसे दे दिए। तो यही मांग जमा होती है। उसके मांगने पर जिन जितने उसने मांगे उतने पैसे दे दिए, जितने उसने जमा किए थे, मतलब उसमें से कुछ मांगेगा तो उतने उसने दे दिए, तो वही मांग जमा कहलाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन, मौद्रिक नीति सामान्यतः डैश सुनिश्चित करने के लिए अपनाई जाती है कि मौद्रिक नीति जो होती है कि क्या सुनिश्चित करने के लिए अपनाई जाती है? अर्थव्यवस्था में कीमत स्तर को, देश में रोजगार सृजन को, स्थिर विदेशी संबंध को, सरकार द्वारा अत्यधिक कर एकत्रीकरण को। तो अर्थव्यवस्था में कीमत स्तर को कि अर्थव्यवस्था में कीमत जो है वो स्थिर है या नहीं है, ये सुनिश्चित करने के लिए मौद्रिक नीति को अपनाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, एक अर्थव्यवस्था में समता बिंदु और संतुलन बिंदु आय के एक समान स्तर पर होंगे यदि प्रतिशत निवेश डैश हो। अगर प्रतिशत निवेश जो है वो शून्य होगा ना तो क्या होगा, अर्थव्यवस्था के समानता बिंदु और संतुलन बिंदु एक समान स्तर पे हो जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन, बताइए कि क्या दिया हुआ कथन सत्य है या असत्य है। तो प्रतिबंध तृतीय विनिमय दर बाजार शक्तियों द्वारा निर्धारित होती है। जो प्रतिबंधित तृतीय वित्तीय दर है वो क्या होती है कि बाजार शक्तियों के द्वारा निर्धारित होती है, परंतु केंद्रीय बैंक द्वारा निर्धारित विशिष्ट सीमा के अंदर रहती है और जो केंद्रीय बैंक द्वारा सीमा लगाई गई है उसके अंदर भी रहती है। तो ये क्या है, सत्य है। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्राथमिक घाटा गुणांक करने पर सूत्र डैश है कि जो प्राथमिक घाटा गुणांक है उसका करने का सूत्र क्या है, प्राथमिक घाटा बराबर में राजकोषीय घाटा माइनस ब्याज का भुगतान। कि प्राथमिक घाटा जो है वो किसके बराबर, राजकोषीय घाटा माइनस ब्याज के भुगतान के बराबर है।
अगर आपको यह वीडियो अच्छी लगी है तो हमारे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना बिल्कुल ना भूलें।